Hello guys, welcome to I exam B. तो फिर से एक बार आपका स्वागत है आई एग्जाम बी के इस चैनल पर, जिसमें हम आपको तैयारी कराते हैं सभी बैंकिंग एग्जाम्स की। तो अभी SBI PO 2023 को टारगेट करते हुए जो ये पूरी हमारी एक सीरीज चल रही है, जिसमें कि हम आपको बेसिक लेवल भी करा रहे हैं, कैट लेवल भी करा रहे हैं और आपको साथ ही साथ स्ट्रैटेजीज की वीडियोस भी प्रोवाइड करा रहे हैं इसी चैनल पर। इसी सीरीज में कंटिन्यू करते हुए आज हम आपको, मैं आपको बताने वाला हूँ रीजनिंग में आप थर्टी प्लस स्कोर कैसे स्कोर, थर्टी प्लस मार्क्स कैसे स्कोर कर सकते हैं अपने Prelims एग्जाम में। जी हाँ, thirty plus marks, it is possible and students करते हैं अच्छे से अच्छा स्कोर और अपने एग्जाम को क्लियर करते हैं, राइट। ये ऐसा एग्जाम है जिसमें कि सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, तो आपको कहीं ना कहीं किसी एक सेक्शन में अगर आप वीक भी हैं तो आपको यहाँ पर ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बाकी दोनों सेक्शन से उस पर्टिकुलर सेक्शन, सेक्शन को कवर किया जा सकता है। This is really very important. तो ये बहुत ही अच्छी चीज है एग्जाम की, ये आपको Prelims और Mains दोनों में ही काम आने वाली है, तो ऑब्वियसली इस एग्जाम को कंसीडर आपको करना चाहिए। ठीक है गाइस, अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको जो भी वीडियोस आए उनकी नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। ठीक है गाइस, तो स्टार्ट करेंगे। देखिए, इससे पहले मैं आपको बताऊं, हमारा ये SBI PO 2023 का exclusive online course already running है। एट्थ ऑफ सितंबर से ये बैच स्टार्ट हो चुका है और इसकी जो मेन जो क्लासेस स्टार्ट हुई हैं वो इलेवेंथ से स्टार्ट हुई हैं। तो अभी तीन चार दिन ही हुए हैं क्लासेस को हुए हुए, तो आप चाहे तो इसमें एनरोल करा सकते हैं। बहुत ही यूनिक फीचर्स हैं पढ़ाने वाले इसमें तीन एक्स SBI PO जिन्होंने कोर्स डिजाइन किया है पूरा, और सेवन एक्स बैंक पीओज, ये सबने मिलकर ये कोर्स पूरा डिजाइन किया है और इनमें से कुछ फैकल्टीज आपको यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं इस पर्टिकुलर कोर्स में। बाकी इस कोर्स में क्या क्या फीचर्स हैं उन सब के लिए आप या तो वेबसाइट विजिट कर लीजिए या फिर आप सिंपली इस नंबर पर कॉल कर लीजिए nine two zero double five two four zero two eight, आपको इसकी पूरी जानकारी मिल जाएगी। Two four zero two eight, मैं दोबारा लिख देता हूँ इसको, nine two zero double five two four zero two eight, आपको इस पर पूरी की पूरी जानकारी मिल जाएगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको आप अगर फॉलो करेंगे, आप उनके तरह से तैयारी करेंगे तो डेफिनेटली आप इसमें थर्टी प्लस स्कोर कर पाएंगे। एक करके डिस्कस करते हैं, छह सात पॉइंट हैं। पहला पॉइंट क्या है कि practice only latest type of puzzle sitting arrangements. हम क्या करते रहते हैं कि जो बेसिक टाइप के होते हैं, जैसे फ्लोर बेस हो गया या बॉक्स बेस हो गया या फिर सर्कुलर हो गया खाली, या फिर खाली ट्रायंगुलर हो गया, या खाली स्क्वायर हो गया, इस तरह के पजल सिटिंग अरेंजमेंट्स के हम लोग प्रैक्टिस करते रहते हैं। बट एक्चुअल में अभी जो रिसेंट में पजल सिटिंग अरेंजमेंट्स पूछे जा रहे हैं वो जो एग्जाम में तब आते हैं, है ना, उनका एक स्टेप थोड़ा सा हायर हो गया। SBI PO है, नया करने के लिए जाना जाता है कुछ ना कुछ, तो एक स्टेप जो हायर हो चुका है उसकी प्रैक्टिस नहीं करते हैं, जिस वजह से एग्जाम में हमें पजल सिटिंग अरेंजमेंट्स में टाइम लगता है और ओवरऑल हमारे अटेम्प्ट जो है वो कम हो जाते हैं रीजनिंग सेक्शन में। तो जरूरी है कि हम latest type of puzzle sitting arrangement practice करें। वो लेटेस्ट टाइप क्या है वो अभी अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो उसको भी आप देख लीजिएगा जब आएगी वो, इससे नेक्स्ट वीडियो वही होने वाली है। सेकेंडली क्या है, With timer practice of every topics और चैप्टर टेस्ट। ये चैप्टर टेस्ट जैसे कि हम कोर्स को अपने कोर्स में प्रोवाइड कराते हैं, तो यहाँ पर अगर जैसे उनके पास कोर्स है उनके पास तो ये पर्सनलाइज मिल जाएगा हर एक चैप्टर का, हर एक चैप्टर का चैप्टर टेस्ट। बट अगर आपके पास नहीं है, आप खुद से तैयारी कर रहे हैं, तो आपको जरूरी है कि जो चैप्टर्स को आपने कर लिए हैं उनकी विद टाइमर प्रैक्टिस करें, क्योंकि इसमें स्पीड और एक्यूरेसी दोनों ही मैटर करेगी Prelims में। तो उसको मेंटेन करने के लिए, उसको अप, अचीव करने के लिए एक्यूरेसी एंड स्पीड को आपको जो भी टॉपिक्स आपने पढ़ लिए हैं उनकी with timer practice regular basis पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसको करना ना भूलें। Third, special focus on data sufficiency. इस टॉपिक को हम बहुत ज़्यादा इग्नोर करते हैं, ये Prelims और Mains दोनों में ही पूछा जाता है और इसके फाइव फाइव मार्क्स का वेटेज दोनों में ही है, Prelims में भी और Mains में भी। तो ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक में कुछ भी अलग से नहीं पढ़ना होता है, जस्ट इसकी जो अप्रोच है डेटा सफिशिएंसी बताने की, उसके अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करना होता है। तो इस टॉपिक को इग्नोर नहीं करना है, सफिशिएंट नंबर ऑफ क्वेश्चंस इसके प्रैक्टिस करने हैं, इसका तरीका सीखना है, क्योंकि इसमें प्रॉपर आंसर नहीं फाइंड करना होता, सिर्फ सफिशिएंसी ऑफ डेटा बतानी होती है। तो उसके अकॉर्डिंग क्या अप्रोच होनी चाहिए, उसकी वीडियोस हालांकि इस चैनल पर हैं, आप देख सकते हैं, और बाकी कोर्स में तो हम कराते रहते हैं। तो ये स्पेशल फोकस है हमारा डेटा सफिशिएंसी पर, ये पांच नंबर हमें दे के जाएगा। Sufficient practice of other topics. कई बार हम क्या करते हैं, कई बार क्या मोस्टली यही करते हैं कि जो अदर टॉपिक्स रहते हैं, जैसे कि order ranking, set of letters, sets of letters है ना, ये हो गए दोनों टॉपिक। इसके अलावा भी कुछ टॉपिक्स हैं जैसे कि हमारे कंपैरिजन पजल्स रहते हैं, है ना, और भी अदर टॉपिक्स रहते हैं, उनकी हम प्रैक्टिस नहीं करते हैं, ऑड इवन नंबर्स वाले रहते हैं, उनके हम प्रैक्टिस नहीं करते, सीधा एग्जाम में जाके अटेम्प्ट करते हैं और एग्जाम में कहीं ना कहीं उन क्वेश्चंस में हमें टाइम लग जाता है, जबकि कायदे में हमारे लिए वो बोनस क्वेश्चंस होने चाहिए। विद इन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स हमें उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेना चाहिए जो वन वन मार्क के क्वेश्चंस आते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, प्रैक्टिस नहीं करते, जिस वजह से पर्टिकुलरली हमारे जो है एग्जाम में उनको एक एक मिनट तक लग जाता है करने में, जो कि एक अच्छी चीज़ नहीं है। इससे हमारे नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स गिरते हैं, तो उसको भी ध्यान रखना है कि वो हमारे सफिशिएंट प्रैक्टिस करें उन टॉपिक्स की, ताकि एग्जाम में हम, हमें वो ऑड न लगे कुछ भी अगर उसमें नया पूछ लिया गया, बल्कि हम उनको आराम से सॉल्व कर सके। This is really very important. Four fifth point हम डिस्कस करेंगे, give lesser time to inequalities, blood relation, direction sense. ऐसा मैंने क्यों कहा, अगर मैं SBI PO को कंसीडर करूं तो इन टॉपिक्स का वेटेज आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा। इनइक्वालिटीज जहां जो कि पहले पांच नंबर तक का पूछा जाता था, आजकल दो से तीन नंबर का वेटेज इसका रह गया है। ब्लड रिलेशन डायरेक्शन डिस्टेंस का भी कुल मिला के टॉपिक जो वेटेज है केवल दो से तीन नंबर का रह गया है। तो उतना टाइम नहीं देना है जितना हम पहले देते थे, थोड़ा सा टाइम कम कर देंगे इन टॉपिक्स में, क्योंकि इन टॉपिक्स का वेटेज जो है वो गिर गया है। मतलब ऐसा नहीं है कि जितना टाइम आप पजल्स को या सिलोजिज्म को दे रहे हो उतना टाइम इनइक्वालिटी को देंगे, तो नहीं, ऐसे नहीं चलेगा, कम टाइम थोड़ा सा देना है, टाइम देना है पर थोड़ा कम टाइम देना है।
नेक्स्ट है सिलोजिज्म में भी only and only a few पर स्पेशल फोकस रखना है। हम सिंपल क्वेश्चंस करते रहते हैं सिलोजिज्म के, जबकि हमें दिक्कत हो जाती है फिर बाद में, क्योंकि एग्जाम में only and only a few ही मिलता है और जिसमें कि दो तीन स्टेटमेंट्स कम से कम और दूसरे तीन ही कंक्लूजन्स हो। इस तरह के क्वेश्चंस की हम प्रैक्टिस करेंगे तो डेफिनेटली हम टैकल कर पाएंगे सिलोजिज्म को, जो कि हमारे SBI PO Prelims में पूछे जाने की संभावना है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है make exam attempting strategy from mock test. हमारी एग्जाम अटेम्प्ट करने की स्ट्रेटजी ही नहीं बन पाती है कि हम पहले कौन से क्वेश्चंस करने वाले हैं, कि हम इजी क्वेश्चंस को पहले पिक करने वाले हैं या हम पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करने वाले हैं। अगर ये स्ट्रेटजी आपके एग्जाम तक नहीं बनी है, आप किसी एक निष्कर्ष पर नहीं पहुंचे हो, तो एग्जाम में कंफ्यूजन होगा ही होगा आपको। और उस कंफ्यूजन के चक्कर में कभी एक क्वेश्चन देखोगे, कभी पांचवा क्वेश्चन देखोगे, कभी, अ, दसवां क्वेश्चन देखोगे, उस वजह से क्या होगा कि आपके जो ओवरऑल अटेम्प्ट हैं वो गिर जाएंगे, आपका टाइम वेस्ट ज्यादा होगा एग्जाम में। तो उस टाइम वेस्ट से बचने के लिए जब भी आप मॉक टेस्ट प्रैक्टिस कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि स्टार्टिंग के, मान लीजिए अगर आपके पास टेन मॉक टेस्ट हैं तो स्टार्टिंग में आप दो से तीन मॉक टेस्ट अलग-अलग स्ट्रेटजी से दीजिए। किसी में आप जो इजी टॉपिक्स हैं उनको पहले पिक कीजिए, पजल सिटिंग अरेंजमेंट बाद में कीजिए, किसी किसी में आप स्टार्टिंग से ही करना शुरू कर दीजिए, मतलब अलग-अलग तरीके से आप करना स्टार्ट करो। उससे क्या होगा, और फिर आप निष्कर्ष पर एक, अ, कंक्लूजन पर पहुंचो कि किस तरह की स्ट्रेटजी आपके लिए वर्क कर रही है। अलग-अलग स्टूडेंट का अलग-अलग कैलिबर होता है, हर किसी के लिए चीजें अलग-अलग तरीके से वर्क करती हैं, तो आपके लिए किस तरीके से वो वर्क कर रही है, कौन सा तरीका आपके लिए बेटर रहना है, फिर उसको आप आगे तक कंटिन्यू करो और एग्जाम में ये कंफ्यूजन ना हो पाए किस तरीके से उसको करना है। मतलब वही तरीका जिससे आपने मॉक टेस्ट किया है वही आप फिर एग्जाम में अपनाएं। तो ये गाइस कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आप डेफिनेटली आप अगर अपने प्रैक्टिस में अपनी चीज़ों में शामिल करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं एक अच्छा अटेम्प्ट, इवन थर्टी प्लस अटेम्प्ट आप बहुत आराम से कर पाओगे और अच्छा स्कोर आपका रीजनिंग में आ पाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइस लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियोस हो वो आपको टाइमली मिलती रहे। तो ये था आज की वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ important type of puzzle and sitting arrangements जो कि हमारे SBI PO में एक्सपेक्टेड है। तो मिलते हैं उस वीडियो में, till then bye, take care and all the very best guys.